दोस्तों, जब इंडिया गठबंधन बना था तब भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कहा कि यह ठगबंधन है, ये गठबंधन टिकेगा नहीं। लेकिन इसी गठबंधन ने भारतीय जनता पार्टी को 240 सीटों पर रोक दिया, बहुमत का नंबर छूने तक नहीं दिया। और जब से, यानी कि 4 जून से जब से नतीजे आए, जब से देश में बैसाखियों वाली सरकार बनी, narendra modi को नीतीश और नायडू का सहारा मिला जिससे वो प्रधानमंत्री बने, उसके बाद से लेकर अब तक लगातार राहुल गांधी सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, आंख में आंख डालकर विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष भी हैं तो उनकी जिम्मेदारी भी ज्यादा है। यानी राहुल गांधी तो narendra modi के लिए, अमित शाह के लिए, जेपी नड्डा के लिए टेंशन बन गए हैं। राहुल गांधी देश के हर वर्ग, हर तबके से मुलाकात करके उसकी समस्याओं को जानने की कोशिश कर रहे हैं। यानी बीजेपी अभी राहुल गांधी से निपटने की कोशिश भी नहीं कर पा रही है। संघ ने भी कह दिया कि राहुल गांधी को फिलहाल मात दे पाना बहुत मुश्किल है और ऐसे दौर में राहुल गांधी को मजबूत करने के लिए Uttar pradesh से एक मजबूत नेता ने कदम बढ़ा दिए हैं। दोस्तों, Akhilesh Yadav ने एक बार फिर बता दिया कि राजनीति में उनकी सियासत का जो अंदाज है वो बिल्कुल जुदा है। आप याद कीजिए, जब Uttar pradesh में लोकसभा सीटों के लिए सीट शेयरिंग होनी थी तो राहुल गांधी ने सबसे पहले कांग्रेस को 11 सीटें ऑफर की, लेकिन जब कांग्रेस ने ज्यादा सीटों की मांग की तो अखिलेश ने बड़ा दिल दिखाते हुए कांग्रेस को 17 सीटें दी। उन 17 में से 6 सीटें कांग्रेस जीतने में कामयाब हो गई। और अब एक बार फिर Akhilesh Yadav ने बड़ा दिल दिखाया है। दरअसल हरियाणा में इंडिया गठबंधन में यह मंथन हो रहा था कि कौन-कौन चुनाव लड़ेगा, क्या समाजवादी पार्टी सीटें मांगेगी। समाजवादी पार्टी ने शुरू में कहा भी कि वो कुछ सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है, लेकिन जब समाजवादी पार्टी को, Akhilesh Yadav को यह लगा कि इस तरह से सीटें लेना, चुनाव लड़ना कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन को कमजोर करेगा, भारतीय जनता पार्टी को फायदा देगा, तब Akhilesh Yadav सामने आए। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट लिखा और वो पोस्ट, उस पोस्ट की हर लाइन दोस्तों सुनने वाली है, क्योंकि राहुल गांधी के साथ साथ Akhilesh Yadav भी narendra modi के लिए तनाव की बड़ी वजह बन गए हैं। Akhilesh Yadav ने एक्स पर जो लिखा वो मैं आपको अपनी स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूं और बता रहा हूं। Akhilesh Yadav ने लिखा कि हरियाणा चुनाव में इंडिया अलायंस की एकजुटता नया इतिहास लिखने में सक्षम है। हमने कई बार कहा है और एक बार फिर दोहरा रहे हैं और आगे भी दोहराएंगे कि बात सीट की नहीं, जीत की है। हरियाणा के विकास व सौहार्द की विरोधी भाजपा की नकारात्मक सांप्रदायिक विभाजनकारी राजनीति को हराने में इंडिया अलायंस की जो भी पार्टी सक्षम होगी, हम उसके साथ अपने संगठन और समर्थकों की शक्ति को जोड़ देंगे। बात दो चार सीटों पर प्रत्याशी उतारने की नहीं है, बात तो जनता के दुख दर्द को समझते हुए उनको भाजपा की जोड़ तोड़ की भ्रष्टाचारी सियासत से मुक्ति दिलाने की है।
साथ ही हरियाणा के सच्चे विकास और जनता के कल्याण की है। पिछले दस सालों में भाजपा ने हरियाणा के विकास को बीसों साल पीछे धकेल दिया है। हम मानते हैं कि हमारे या इंडिया अलायंस के किसी भी दल के लिए यह समय अपनी राजनीतिक संभावना तलाशने का नहीं है, बल्कि त्याग और बलिदान का है। जनहित के परमार्थ मार्ग पर स्वार्थ के लिए कोई जगह नहीं होती। कुटिल और स्वार्थी लोग कभी भी इतिहास में अपना नाम दर्ज नहीं करा सकते हैं। ऐसे लोगों की राजनीति को हराने के लिए ये क्षण अपने से ऊपर उठने का ऐतिहासिक अवसर है। हम हरियाणा के हित के लिए बड़े दिल से हर त्याग परित्याग के लिए तैयार हैं। इंडिया अलायंस की पुकार जनहित में हो बदलाव। दोस्तों, ये वो पोस्ट है जो Akhilesh Yadav ने लिखा और ये बताता है कि किस तरह से Akhilesh Yadav ने हरियाणा चुनाव में अपने प्रत्याशी उतारने का फैसला वापस ले लिया है और उनकी पार्टी और उनके समर्थक कांग्रेस का साथ देंगे, कांग्रेस को मजबूत करेंगे। और दोस्तों, यही भारतीय जनता पार्टी के लिए टेंशन है, क्योंकि बीजेपी को लगता था कि अगर समाजवादी पार्टी वहां पर अपने प्रत्याशी उतारेगी तो कई सीटों पर कांग्रेस को नुकसान होगा, कई सीटों पर जो समाजवादी पार्टी के परंपरागत वोटर्स हैं वो सपा की ओर रुख कर लेंगे और कांग्रेस कमजोर हो जाएगी। लेकिन Akhilesh Yadav ने इस मौके पर राहुल गांधी का साथ दिया, राहुल गांधी के साथ खड़े हो गए और हरियाणा में उनको ताकत दे दी। यानी अब हरियाणा में वो भारतीय जनता पार्टी जो पहले से फंसी हुई थी, पहले से मुश्किलों का सामना कर रही थी, पार्टी के तमाम नेता बीजेपी को अलविदा कह के जा चुके थे, टाटा बोल चुके थे, बड़े-बड़े दिग्गज, प्रदेश अध्यक्ष, मंत्री, पूर्व मंत्री, सिटिंग एमएलए सब भारतीय जनता पार्टी को छोड़ छोड़कर जा रहे हैं। ऐसे दौर में Akhilesh Yadav का राहुल गांधी के साथ खड़े होना कांग्रेस की उस लड़ाई को जो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हरियाणा में लड़ी जा रही है, उस लड़ाई को और मजबूत कर देता है। यानी आप ये मान सकते हैं कि इंडिया गठबंधन को Akhilesh Yadav ने और मजबूत कर दिया है और ये मजबूती भारतीय जनता पार्टी को हरियाणा में गद्दी से हटा भी सकती है। दोस्तों, इस खबर पर आपकी जो भी राय हो, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा।